दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे आयुर्वेद की एक क्लासिकल और गुणकारी औषधि ashwagandharishta के बारे में। ashwagandharishta को डाबर, वैद्यनाथ और पतंजलि वाले बनाते हैं। आप किसी भी कंपनी की ashwagandharishta ले सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ashwagandharishta के होने वाले मुख्य फायदों के बारे में, आपको इसकी कितनी डोज लेनी है, इसके अलावा इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई है और इसको लेते समय आपको कौन-कौन सी सावधानियां रखना जरूरी है आदि सब बातों के बारे में चर्चा करेंगे। ashwagandharishta मुख्य रूप से ब्रेन टॉनिक और हृदय के लिए एक गुणकारी औषधि मानी जाती है। ashwagandharishta हमारे शरीर की सामान्य कमजोरी को दूर करने में मदद करती है। ये शरीर की ताकत एवं चुस्ती फुर्ती को बढ़ाने में मदद करती है। ashwagandharishta हमारी पेप्टिक फायर या जठराग्नि को ठीक करने में मदद करती है। अतः जिन लोगों को भूख खुलकर नहीं लगती है उनके लिए ये एक अच्छी दवा है। ashwagandharishta दिमाग की कमजोरी, बार-बार भूलने की शिकायत, मानसिक रोग जैसे तनाव, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन आदि सब तरह की दिक्कतों को दूर करती है। ashwagandharishta हमारे शरीर की मांसपेशियों, हड्डियों और जोड़ों के लिए भी एक अच्छी दवा मानी जाती है। शरीर की सामान्य कमजोरी, पाचन तंत्र की दिक्कतें, मस्तिष्क और हृदय की बीमारियों जैसे अनियमित हृदय धड़कन, हाई ब्लड प्रेशर, बेचैनी, घबराहट आदि सब तरह की दिक्कतों के अलावा ये शुक्राणुओं की कमी को भी दूर करने में मदद करती है। ashwagandharishta में मुख्य रूप से अश्वगंधा होता है। अश्वगंधा के अलावा इसमें और भी बहुत सारी जड़ी बूटियों को मिलाकर इन सब को उबालकर एक निश्चित समय और मात्रा के बाद में किसी पात्र में भरकर इसको तैयार किया जाता है। इस पूरी प्रोसेस में टाइम लगता है और इस ashwagandharishta को तैयार किया जाता है। इसकी एक्सपायरी 10 साल तक के आसपास रहती है। ये जल्दी खराब नहीं होती है। ashwagandharishta को मेल, फीमेल, बच्चे आदि सब इसको ले सकते हैं। इसको प्रेग्नेंट महिला भी ले सकते हैं, लेकिन आपको बिना डॉक्टर की परमिशन के इसको नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा इसको शुगर के पेशेंट को नहीं देना चाहिए क्योंकि इसमें हनी होता है, इसमें सेल्फ जनरेटेड एल्कोहल होता है। अतः आपको 10 से 15 एम एल मात्रा में इतना या इसे थोड़ा सा ज़्यादा पानी मिलाकर इसको दिन में 2 बार तक खाने के कुछ देर बाद में यूज करना चाहिए। तो दोस्तों, ये सब जानकारी थी ashwagandharishta के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप देख रहे थे theayushgyan यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दे इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।